हेलो फ्रेंड्स, हम डिस्कस करते आ रहे हैं फिगर स्पीच और फ्रेंड्स आज इसी सीरीज में आज एक नई फिगर स्पीच आपके सामने आई है और वो है फ्रेंड्स Onomatopoeia. Onomatopoeia फ्रेंड्स ये जिसको हम ध्वनि सूचक अलंकार कहते हैं, इसमें आज हम Onomatopoeia, इसकी डेफिनेशन, इसको कैसे पहचाने, इन सभी बातों को आज डिस्कस करेंगे। इसकी क्या ओरिजिन है, क्या इसका मीनिंग है, सारे पॉइंट्स आपको आज क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम शुरू करते हैं। देखिए Onomatopoeia, इसकी अगर हम ओरिजिन की बात करें तो ये ऐसी फिगर स्पीच है जो ग्रीक से आई है। क्लियर फ्रेंड्स, ये जो वर्ड है Onomatopoeia ये ग्रीक से आया है और ग्रीक में एक वर्ड है ओनोमा। ओनोमा का जो मीनिंग होता है वो होता है फ्रेंड्स नेम और प्लस पोइज। और जो पॉइज है, इस पोयोज पोएज कुछ भी कह लीजिए आप, इसका मीनिंग है फ्रेंड्स मेकिंग। तो क्या इसका शाब्दिक अर्थ निकल कर आया, नेम मेकिंग। क्लियर। और ये वो फिगर स्पीच है जो बेस्ड ऑन साउंड। अभी तक हमने बहुत सारी फिगर स्पीच पढ़ी और उनमें से कुछ इनडायरेक्टनेस पे थी, कुछ ऑब्जेक्ट आइडियाज पे थी, कुछ सिमिलरिटी पे थी, और ये Onomatopoeia है, ये वो फिगर स्पीच है जो साउंड पे बेस्ड है। यानी अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें तो sound of the words is made to suggest the sense. The sound of the words, कि जो शब्दों की साउंड है वो sound he is made to suggest the sense, is made to suggest the sense. कि जो सेंस है वर्ड्स का, उस वो जो सेंस आ रहा है वो साउंड से ही आ रहा है। It means आप सिंपल वे में ऐसे समझ लीजिए, जहां भी आपको कोई साउंड दिखाई दे रही है, चाहे वो किसी भी चीज की साउंड हो, तो वहां पर जो फिगर स्पीच दिखाई देगी वो क्या है फ्रेंड्स, Onomatopoeia है। बात क्लियर हुई? कुछ नहीं देखना आपको, जो सेंटेंस है उसमें आपको साउंड्स देखनी है, चाहे वो साउंड किसी ह्यूमन की हो, पशु पक्षी की हो, आपके इसी के साथ साथ किसी जो नेचुरल एलिमेंट्स है उसकी हो, कोई भी sound, any sound is onomatopoeia. बात क्लियर हो गई? चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। जिससे I heard the water lapping on the crag, ये लाइन अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन की है और वो यहाँ कह रहे हैं कि मैंने सुनी वाटर लैपिंग। वाटर लैपिंग क्या है? पानी की आवाज। ऑन the crack. Crack क्या होता है फ्रेंड्स? जो क्लिफ होती है, चट्टान होती है, जो स्टीप होती है एकदम, उससे टकराने की जो पानी की आवाज है वो मैंने सुनी। क्लियर? यानी क्रैक से जो पानी के टकराने की आवाज है वो मुझे सुनाई दी, यानी वाटर लैपिंग। और वाटर लैपिंग क्या है? वाटर की जो साउंड होती है वो वाटर लैपिंग है। क्लियर? तो साउंड दिख गई, it means क्या है? ओनोमेटोपोइया। चलिए फ्रेंड्स एक और example, the swallow twittering from the straw built shed. ये थॉमस ग्रे की एक लाइन है, an elegy written in the country churchyard. उस पोएम की ये लाइन है कि the swallow twittering from the straw built shed, कि जो स्वेलो है, जो पक्षी है, वो ट्विटर कर रहा है, वो बोल रहा है, अपने जो घोंसले हैं उनसे वो स्वेलो की आवाज आ रही है। तो जो ट्विटर है ये क्या है फ्रेंड्स? ये साउंड है, और साउंड है तो Onomatopoeia है। क्लियर? Bow bow the watch dogs bark, एक और line, bow bow the watch dogs bark, कि जो वॉच डॉग्स हैं उनकी एक आवाज सुनाई दे रही है। और ये लाइन कहाँ से फ्रेंड्स? The Tempest से लाइन है, और इसको एरियल जो एक वहां स्पिरिट है वो एक कहती है, क्या कहती है कि वो the watch dogs bark. तो फ्रेंड्स ये वो इसमें भी साउंड है और बार्क इसमें भी साउंड है, तो दोनों जगह यहाँ साउंड आ रही है, वो भी है और बार्क भी है। तो यहाँ क्या दिख रही है आपको? Onomatopoeia. क्लियर है फ्रेंड्स? एक और example, the curfew tolls the knell of parting day. देखिए कर्फ्यू टॉल्स, कर्फ्यू कहते हैं घंटी को, और बजना, वो क्या है बजना? टॉल्स, कर्फ्यू टॉल्स, घंटी की आवाज। तो यहाँ क्या है आपको क्या दिख रहा है फ्रेंड्स? Onomatopoeia. बात क्लियर है? यानी साउंड जहां भी दिखे वहां क्या है? वहां Onomatopoeia है। एक और example, I heard a fly buzz.
मैंने एक फ्लाई की बज की आवाज सुनी, और कब? When I died, जब मैं मरूं। क्लियर? तो ये जो है फ्रेंड्स फ्लाई बज, ये एक्चुअल में इस टाइटल से एक इमिली डिकिंसन, एक अमेरिकन ऑथर रही हैं, उनकी एक पोएम की लाइन है। और फ्लाई बज, ये यहाँ जो बज आपको दिख रही है, ये बज कैसी साउंड है? ये फ्रेंड्स Onomatopoeia है, यानी फ्लाई एक मक्खी की आवाज है। Clear? That murmur soon replies, ये आपकी जो ऑन his blindness है उस पोएम की लाइन है, the murmur soon replies. और इसमें क्या है, मर्मर क्या है फ्रेंड्स? बड़बड़ाहट, ये भी साउंड है। तो बड़ी सिंपल सी फिगर स्पीच ये है Onomatopoeia, इसमें नथिंग स्पेशल। बस क्या ध्यान रखना है आपको कि जहां भी आपको साउंड दिख जाती है, जहां भी आवाज दिख जाती है, चाहे वो किसी भी चीज की हो, तो वहां जो फिगर स्पीच है वो क्या है friends? Onomatopoeia. Clear friends? I hope आपको समझ आई है। समझ आई है तब भी आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, और नहीं आई है तब भी आप कमेंट जरूर कर दें कि आपको समझ आई या नहीं आई। क्लियर फ्रेंड्स? आप मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यानी फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर पर भी Million Minds English को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.